नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. Rewari की बड़ी खबर आ रही है कि Rewari में चार सट्टेबाजों को पुलिस ने पकड़ा है। पूरा मामला ये है कि delhi jaipur highway के पास सालावास गांव के पास एक सोसाइटी है, प्लेटिनम विला सोसाइटी, जिसके अंदर से इन चारों सट्टेबाजों को पकड़ा गया है। पूरी घटना ये थी कि पुलिस को शिकायत मिली थी या गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस वहां पर पहुंची थी। पुलिस को गुप्त सूचना ये मिली थी कि यहाँ पर सट्टे वगैरह लगाए जा रहे हैं। इसके चलते पुलिस ने वहाँ पर गई। वहाँ पर जब उनके कमरे के पास पहुंची तो चारों तरफ से पहले तो पुलिस ने कमरे को घेर लिया। इसके बाद अंदर गई तो पता चला कि चार लोग वहाँ पर सट्टा लगा रहे थे। इसके बाद जब पुलिस ने छानबीन की तो उनके पास से लैपटॉप, एक लाख तीस हज़ार रुपये की नकदी और डायरी और मतलब अन्य जो भी चीज़ें सट्टे लगाने की काम आती है, रुपए कैश वगैरह, मतलब सारी चीज़ें उनके पास थी। इसके बाद पुलिस ने जब उनसे पूछताछ की तो उन्होंने कहा कि पाकि जो कराची और इस्लामाबाद के बीच मैच चल रहा था उसके अंदर वो सट्टा लगा रहे थे। पुलिस अब उनको पुलिस स्टेशन ले गई, इसके बाद और पूछताछ करेगी, लेकिन बस अभी तक यही सूचना मिलेगी चारों सट्टा लगा रहे थे, उनकी जितनी भी चीज़ थी सारी पुलिस ने बरामद कर ली है। अब आगे देखते हैं क्या कार्रवाई होती है। Rewari के अंदर नशे, सट्टेबाजी और क्राइम लगातार बढ़ते जा रहे हैं। Rewari की पुलिस ने भी काफ़ी अच्छा काम किया, इन चारों को पकड़ लिया। Rewari की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। रोजाना आपको Rewari की बड़ी खबरें इस चैनल पर मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।